जैहिंद दोस्तों, केंद सरकार पेंशन नियम नमबर आठ में बदलाओ करने जा रही है जिससे की कई केंदरी करमचालियों की को जटका लग सकता है और उनकी पेंशन तथा ग्रेजूर्टी भी बंद हो सकती है क्या है नियम और क्या बदलाओ करने जा रही है राश्टपत की मंजूरी बाकी है बाकी सारा काम हो चुका है तो बड़ी खबर निकल कर आई है सबसे पहले वो खबर देखते हैं क्या है जी नियूच की खबर है और ये 26 अक्टूबर 2022 की खबर है कें सरकार ने के कर्मचारियो को बड़ा जटका ऐसा करने पर अपनी पेंशन और ग्रेजूटी खो सकते हैं नियम नंबर आठ में बदलाओ संसोधन करने जा रही है इसमें नियम नंबर आठ बदला जाएगा और बता दें कि इसमें ग्रेजूटी भी बंद की जा सकती है और पेंशन भी बंद की जा सकत अंतता इसे राज में भी लागू किया जाएगा बाद में राज में लागू किया जाएगा पहले केंद सरकार में लागू हुआ इस नियम के अनुसार नियम नंबर 2021 के नियम नंबर 8 के अनुसार केंद सरकार के एक सेवा निम्रत कर्मशारी की पेंशन और ग्रेजूटी को न जो संस्था थी उसमें आपने उनका नुक्सान किया है उस संस्था का ऐसा अगर दोसी पाया जाता है तो उसकी भरपाई आपकी पेंशन और ग्रेजूटी से की जा सकती है पेंशन नियम 2021 के नियम नंबर आठ को केम सरकार ने बदलाओ के लिए मंजूरी दे दी है इसकी सूचना जारी हो चुकी है सेवा निबरत करमचारियों की पेंशन ग्रेजूटी या दोनों को रोकने का नेड़े ले सकती है इस पर बड़ी खबर आ चुकी है और बता दें कि नियम नंबर आठ में बदलाओ से उपरोक्त एजेंशियों के पास पेंशन को पूर्ण या अंसिक रूप से रद करने का अधिकार रहेगा पहले ऐसा था कि अगर आप से कुछ नुक्सान हुआ है नोकरी करते टाइम पे तो आपको पेंशन पे नहीं काटा जाता था आप से भरपाई की जाती थी लेकिन अब आपकी पेंशन और ग्रेजूटी में से काट लिया जाएगा तो यह संसोधन किया जा आठ बदलाव के लिए तयार है इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगा उतलाई करें चैनल सब्साइब जरू करकर रखें चिस्से की लेटर्स नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे थैंक्यू जैहें